नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman education hub में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि एंट्री TDS की आपको कैसे करनी है। TDS का जो सेक्शन है 194T, TDS का जो सेक्शन है 194T, ये न्यू सेक्शन है, न्यू सेक्शन गवर्नमेंट लेके आई है जो कि एप्लीकेबल होने वाला है फर्स्ट अप्रैल 2025 से। और ये किसके लिए है? TDS on payment by firm to the partner. तो पार्टनर के को जो आप पेमेंट करेंगे उसके लिए TDS है और इसका थ्रेशोल्ड लिमिट है 20,000 एग्रीगेट ईयर है और TDS का जो रेट है वो at the rate of 10% है। अब ये किन किन कंपनीज पे अप्लाई होगा? जो पार्टनरशिप कंपनी है, एलएलपी कंपनी है, उनके ऊपर अप्लाई होगा। अगर आप पार्टनर हैं किसी कंपनी में तो वहाँ पे आपको, मान लीजिए आप कंपनी से सैलरी लेते हैं, पार्टनरशिप फर्म में क्या होता है कि पार्टनर के अकाउंट में काफ़ी सारे ट्रांजैक्शन कंपनी करती है और उस ट्रांजैक्शन का पता नहीं चलता है, तो इसीलिए गवर्नमेंट ने इसको आइडेंटिफाई किया है और फिर उसके थ्रू वहाँ पे कैलकुलेशन आपको कैसे कैसे करनी है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ। सबसे पहले काफ़ी सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, तो क्या सारे ट्रांजैक्शन जो है वो उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा? तो नहीं, यहाँ पे कुछ ट्रांजैक्शन जो है वो डिफाइन किए गए हैं। किसके ऊपर TDS कैलकुलेट होगा? सैलरी अगर पार्टनरशिप में जा रही है, पार्टनरशिप पार्टनर को सैलरी जा रही है, कमीशन जा रहा है या फिर बोनस जा रहा है, उस केस में आपको TDS डिडक्ट करना है। या फिर कई बार क्या होता है, जो पार्टनर होता है वो कंपनी को लोन देता है और जब कंपनी उसको लोन का अमाउंट पे करती है तो उसमें इंटरेस्ट भी पे करती है, तो जो इंटरेस्ट लोन और लोन के ऊपर जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो उसके ऊपर भी आपको TDS डिडक्ट करना है। तो ये वैसे वैसे ट्रांजैक्शन थे जिसके ऊपर TDS आपको डिडक्ट करना है। अब किन ट्रांजैक्शन पे आपको TDS डिडक्ट नहीं करना है? जो रीइंबर्समेंट ट्रांजैक्शंस होते हैं, मान लीजिए कि कोई पार्टनर है वो आपके कंपनी में जो एक्सपेंसेस होते हैं वो डेली बेसिस पे एक्सपेंसेस अपने पॉकेट से, अपने जेब से पे करते हैं, तो वो कंपनी रीइंबर्समेंट अमाउंट उनको पे कर देती है क्योंकि उन्होंने कंपनी के बिहाफ पे पे किया है तो वो रीइंबर्समेंट उन्हें मिल जाता है, तो इसको हम TDS में कैलकुलेट नहीं करेंगे। सिर्फ सैलरी, बोनस, कमीशन और जो लोन पे इंटरेस्ट अमाउंट रिसीव होता है इसको ही कंसिडर करना है। 20,000 इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट है और जो TDS का रेट है वो 10% है। अब इसकी एंट्री आपको कैसे करनी है, तो दो टाइप की एंट्री मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। पहले मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको TDS की सिंपल सी एंट्री करनी है। सेकेंड एंट्री में हम देखेंगे, कई पार्टनर ऐसे कह, कहते हैं कि हमें कुछ अकाउंटिंग का पता नहीं, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे मेरी सैलरी पूरी चाहिए। मान लीजिए कि उसकी सैलरी 50,000 है या फिर 1 लाख रुपीज़ है, तो वो कहता है कि मेरे अकाउंट में मुझे 50,000 ही चाहिए, TDS डिडक्ट करना है नहीं करना है मुझे कुछ नहीं पता। तो इसका सोल्यूशन क्या है, कैसे एंट्री करना है, ये भी मैं आपको आज के इस वीडियो में आगे बताने वाली हूँ। तो चलिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सो that notification miss ना हो पाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
अब चलिए टैली प्राइम में हम प्रैक्टिकली इस एंट्री को करके देखेंगे। तो गेटवे ऑफ टैली से हमें we press करना है एंड राइट हैंड साइड से हम जर्नल वाउचर को सिलेक्ट कर लेंगे। एफ टू प्रेस करके आप डेट चेंज कर लीजिए। तो यहाँ पे हम मंथ के एंड में सैलरी प्रोविजनल एंट्री डालते हैं। सैलरी अकाउंट का लेजर हम क्रिएट करेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में, क्योंकि कंपनी के लिए ये इनडायरेक्टली एक्सपेंसेस होता है। मान लीजिए फिफ्टी थाउजेंड सैलरी है तो फिफ्टी थाउजेंड हम टोटल जो है वो डेबिट कर देंगे और यहाँ पे T D S on one ninety four T इसका लेजर हम क्रिएट करेंगे अंडर करेंट लायबिलिटी के, क्योंकि हम ये पे करने वाले हैं तो इसीलिए ये हमारी करेंट लायबिलिटी होगी। अब यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड पे हमें टेन परसेंट जो है TDS डिडक्ट करना है, तो फिफ्टी थाउजेंड का टेन परसेंट फाइव थाउजेंड हम यहाँ पे कर देंगे क्रेडिट। और यहाँ पे सैलरी पेबल जो है अंडर करेंट लायबिलिटी के हम क्रिएट करेंगे और जो हमारी सैलरी लायबिलिटी होगी, जो पेबल अमाउंट है वो है फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो इस तरीके से सैलरी को हम टोटल कर देंगे। फिफ्टी थाउजेंड अगर सैलरी है तो फिफ्टी थाउजेंड को हम डेबिट कर देंगे और जो भी सैलरी है उसका टेन परसेंट आपको TDS कैलकुलेट करना है। तो फिफ्टी थाउजेंड का टेन परसेंट होता है फाइव थाउजेंड और जो रिमेनिंग यानी कि फोर्टी फाइव थाउजेंड रिमेनिंग है ये हो जाएगा एम्प्लॉय का, पार्टनर का सैलरी पेबल। नरेशन में आप मार्क कर सकते हैं कि जो सैलरी हमने बुक की है for the month of July, इस तरीके से नरेशन में आप मार्क कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने सैलरी बुक कर ली है। अब जब नेक्स्ट मंथ में हम अपने पार्टनर को सैलरी पे करेंगे, मान लीजिए फर्स्ट को करते हैं। अब यहाँ पे जो सैलरी पेबल है यहाँ देखिए फोर्टी फाइव थाउजेंड क्रेडिट में शो हो रहा है, इसको हमें फोर्टी फाइव थाउजेंड डेबिट करना है और हम अपने बैंक से देंगे, इसलिए हम बैंक को कर देंगे क्रेडिट। नरेशन आप मार्क कर सकते हैं कि salary paid for the month of July, इस तरीके से नरेशन आप मार्क कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सैलरी पे कर दिया है। अब जो हम TDS पे करेंगे before seventh, so before seven जो हम TDS गवर्नमेंट को पे करेंगे उसकी एंट्री भी मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। सेम वाउचर में ही हम करेंगे, पेमेंट वाउचर में, और जो हमारा जो TDS on one ninety four T है वो हो जाएगा डेबिट फाइव थाउजेंड से और हमारा बैंक हो जाएगा क्रेडिट। तो इस तरीके से जो TDS हम पे करेंगे उसकी एंट्री आपको यहाँ पे करनी है। ये फर्स्ट कंडीशन हमने देखी जहाँ पे कि सिंपली आपको सैलरी को बुक करना है। मान लीजिए कि जो आपका पार्टनर है वो मान नहीं रहा है, वो कह रहा है कि नहीं जो मेरी सैलरी है वो पूरी मेरी अकाउंट में आनी चाहिए, मुझे नहीं पता TDS कटेगा या फिर नहीं कटेगा। तो उस केस में आपको कैसे सैलरी बुक करनी है, कैसे आपको TDS डिडक्ट करना है, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में अभी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, मान लीजिए कि पार्टनर मान ही नहीं रहा है कि हमारा फिफ्टी थाउजेंड मान लीजिए।
सैलरी है वो कह रहा है कि मुझे पूरी की पूरी फिफ्टी थाउजेंड जो है वो मेरे अकाउंट में क्रेडिट होना चाहिए, मुझे नहीं पता फाइव थाउजेंड तुम TDS काटोगे नहीं काटोगे, मुझे पूरा का पूरा अमाउंट अपने सैलरी का जो है अपने अकाउंट में चाहिए। तो इस केस में हम कैसे करेंगे बुक? सैलरी अकाउंट जो है मान लीजिए फिफ्टी थाउजेंड सैलरी है तो फिफ्टी थाउजेंड को आप डिवाइड करोगे नाइन्टी परसेंट से। जब आप नाइन्टी परसेंट से डिवाइड करोगे तो टेन परसेंट जो है वो अमाउंट निकल के आएगी। तो जो टेन परसेंट अमाउंट है वही आपको ऐड कर देना है। और ये अमाउंट आप किसमें ऐड करोगे? सैलरी में। तो यहाँ पे पहले सैलरी थी फिफ्टी थाउजेंड, अब सैलरी हो गई है fifty five thousand triple five. अब इसके ऊपर जो TDS हम डिडक्ट करेंगे इसका टेन परसेंट हो जाएगा five thousand five hundred fifty five और जो सैलरी पेबल है वो देखिए फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे निकल के आ रही है। तो इस तरीके से सिंपली अगर आपके जो पार्टनर है वो नहीं मानते हैं तो हमें क्या करना है, सिंपल सा मैं आपको बताती हूँ। जो सैलरी है उसमें आपको टेन परसेंट ऐड कर देना है। तो टेन परसेंट ऐड करेंगे और उसके बाद यहाँ पे TDS में आपको टेन परसेंट अलग से शो करना है। इस तरीके से आपको एंट्री करनी है। और उसके बाद यहाँ पे जब हम सैलरी पे करेंगे तो उसकी एंट्री कैसे करनी है, पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए और जो सैलरी पेबल है फिफ्टी थाउजेंड टोटल जो है वो आपके पार्टनर के अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा और आपका जो बैंक है वो हो जाएगा क्रेडिट, डेबिट हो जाएगा और बैंक हो जाएगा क्रेडिट। इस तरीके से जो सैलरी पेबल सैलरी पेबल की एंट्री हमने कर ली। अब जो TDS हम पे करने वाले हैं, TDS पेबल की भी एंट्री आपको पेमेंट वाउचर में ही करनी है। अब यहाँ पे जो TDS था वो हो जाएगा debit triple four time five से और बैंक से कर रहे हैं तो बैंक आपका हो जाएगा क्रेडिट। इस तरीके से one ninety four T TDS के सेक्शन में आपको सैलरी के ऊपर TDS को डिडक्ट करना है और ये एप्लीकेबल हो जाएगा फर्स्ट अप्रैल 2025 से। मैंने ऑलरेडी एडवांस में आपके साथ वीडियो शेयर कर दिया है सो that आप प्रैक्टिस कर सकें और आपको पता चल सके कि कैसे आपको TDS डिडक्ट करना है। Thank you for watching, keep watching.